नमस्कार, JSBHARATNEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गौरव झा। Jharkhand की राजधानी रांची अपनी प्राकृतिक सुंदरता से लबरेज है। रांची का हर एक कोना दर्शनीय स्थलों से भरा पड़ा है। यहाँ देखने के लिए झरने, खूबसूरत मंदिर और यहाँ के खूबसूरत नज़ारे और काफ़ी कुछ देखने के लिए मौजूद है। इस rockgarden को सिलथॉर्नम के नाम से भी जाना जाता है। यह मूल रूप से सिर्फ एक चट्टान है और एक नेचुरल आर्च शेप में है। इसका फॉर्मेशन प्री कैम्ब्रियन काल से हुआ है और एशिया में यह अपनी तरह का एक बेहद अमेजिंग rockgarden है। यहाँ के लोगों का मानना है कि भगवान वेंकटेश्वर तिरुमाला से वैकुंठ जाते समय इस आर्क पर चले थे। इस संरक्षित स्थान पर पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है। रांची का rockgarden पर्यटकों के पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र है। यह जयपुर rockgarden के बगल में अल्बर्ट अक्का चौक से लगभग चार किलोमीटर दूर स्थित है। यह rockgarden गोंडा हिल की चट्टानों को काट कर बनाया गया है। इस rockgarden की खासियत यह है कि इसका डिज़ाइन जयपुर के rockgarden से काफ़ी हद तक मिलता जुलता है। इस rockgarden के अंदर चट्टान की मूर्तियां, झरने और एक झील हैं और यह जगह पिकनिक के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। rockgarden में पत्थर के बहुत से मॉन्यूमेंट स्थित हैं। यहाँ पर आपको छोटी-छोटी पत्थर की पहाड़ियाँ मिल जाएंगी जिनके ऊपर आप आसानी से टहल सकते हैं और पिकनिक मना सकते हैं। यहाँ पर एक छोटा रेस्टोरेंट भी मौजूद है जहाँ पर लोग अपनी बर्थडे पार्टी मनाने के लिए आते हैं। यह इलाका एक ऊंची जगह पर स्थित है जो कि खूबसूरती में चार चांद लगाती है। इसीलिए यहाँ से कांके डैम और शहर का दृश्य बेहद खूबसूरत दिखता है। अगर आप फोटोग्राफी के दीवाने हैं अथवा शौकीन हैं तो आपको rockgarden में ज़रूर घूमने के लिए जाना चाहिए। यहाँ पर भूत बंगला और इसी प्रकार के कई मनोरंजक जगह शामिल हैं। यहाँ पर आप अपने मित्रों और परिवार के साथ घूमकर आनंद ले सकते हैं। rockgarden रांची शहर में स्थित बहुत ही खूबसूरत गार्डन है। यह पार्क रांची की कुछ मशहूर घूमने की जगहों में से एक है। यहाँ पर रांची शहर के साथ साथ बहुत से बाहरी पर्यटक भी घूमने के लिए आते हैं। रांची शहर वासियों के लिए यह पिकनिक की बेहतरीन जगहों में से एक है। यह बगीचा रांची शहर के अल्बर्ट अक्का चौक से केवल चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह गार्डन और इस गार्डन के आसपास बहुत ही खूबसूरत जगह हैं जहां पर आप भ्रमण कर सकते हैं।
इस rockgarden को कांके बांध के पार्क के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर पास में कांके बांध की खूबसूरत झील स्थित है। आप rockgarden के साथ साथ इस खूबसूरत झील पर भी जा सकते हैं और बहुत सी वाटर एक्टिविटी कर सकते हैं। इस झील का दृश्य भी काफ़ी खूबसूरत और मनोरम है। rockgarden में एंट्री फीस केवल तीस रुपये है और अगर आप कैमरा साथ में लेकर जाते हैं तो आपको पचास अलग से देने होंगे। rockgarden अपने खूबसूरत पत्थरों के लिए प्रसिद्ध है। शहर के बीचों बीच ऐसी लोकेशन होना शहर की खूबसूरती पर चार चांद लगा देती है। रांची के rockgarden गोंडा हिल के चट्टानों से बना है। राजधानी Jharkhand में स्थित इस चट्टान बगीचे में दो किनारों के साथ लोहे की छड़ी से बना झूला है। मूर्तियों और झरने के विभिन्न रूप इस जगह की सुंदरता में जोड़ते हैं। कंक बांध की झील रांची के rockgarden के नज़दीक स्थित है। इस जगह का दौरा कई लोगों द्वारा किया जाता है, जो अंतहीन क्षितिज और प्रकृति के सौम्य स्पर्श से इस बगीचे में आकर्षित होते हैं जो यहाँ पाए जा सकते हैं। rockgarden को एक पिकनिक स्पॉट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है, जहां लोगों के बड़े समूह एक साथ गुणवत्ता का समय बिता सकते हैं। शहर के मध्य में अपने स्थान के कारण ranchirockgarden के लोग अक्सर पास के इलाके में स्थित अन्य पर्यटक स्थलों की यात्रा कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग जान सकते हैं, इस rockgarden को सिल्थॉर्नम के नाम से भी जाना जाता है। यह मूल रूप से सिर्फ एक चट्टान है और एक नेचुरल आर्क शेप है। इसका फॉर्मेशन प्री कैम्ब्रियन काल से हुआ है और एशिया में यह अपनी तरह का एक बेहद अमेजिंग rockgarden है। यहाँ के लोगों का मानना है कि भगवान वेंकटेश्वर तिरुमाला से वैकुंठ जाते समय इसी आर्क पर चले थे। इस संरक्षित स्थान पर पर्यटकों का आना जाना काफ़ी लगा रहता है। Jharkhand की राजधानी रांची अपनी प्राकृतिक सुंदरता से लबरेज है। रांची का हर एक कोना दर्शनीय स्थलों से भरा पड़ा है। जैसा कि आप लोग जान जान सकते हैं, शहर से थोड़ी दूर स्थित पंचघाघ वाटरफॉल स्थानीय लोगों का पसंदीदा है और पिकनिक स्थल के रूप में काफ़ी लोकप्रिय है। झरने का नाम सुनते हैं आपके जहन में एक सवाल आता होगा कि ये इसलिए झरने का नाम है क्योंकि यहाँ से पांच झरनों को गिरते हुए आसानी पूर्वक देखा जा सकता है। अगर आप वीकेंड पर यहाँ जाते हैं तो आपको यहाँ झरने का आनंद लेते हुए कई लोग दिख जाते होंगे। rockgarden के अंदर आपको दिखेंगे जब आप वीकेंड में जाते होंगे। तो पहाड़ से आने वाला ताज़ा पानी हमेशा ताज़ा और ठंडा होता है। यहाँ पहुँचने के लिए आपको सीढ़ियाँ चढ़नी होंगी, तो अगर आप बच्चों के साथ यात्रा कर रहे हैं तो ज़रा सावधान रहें।
Rock Garden in Ranchi is considered to be one of the most visit, visited places of the city as well as the state. This famous rock garden in Ranchi is located at a distant, a distance of around four kilometers from the Ulbut Chowk. The Ranchi Rocks Garden stands second in importance and fame after the Garden of Jaipur. The rock garden in Ranchi was built out of the rocks of the Gonda Hill. There is a jhula made of iron rod with the two edges in this rock garden located in the capital city of Jharkhand. The variety forms of sculptures and waterfalls added to the beauty of this place. The lake of Kanke Dam is located close to the rock garden of Ranchi. This place is visited by many peoples who are attracted to this garden by the endless horizon and the gentle